तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है अनीश सिन्हा और आप देख रहे हैं Hashtag Window. तो गाइस आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड वीडियोस लेके आता रहता हूं अपने इस चैनल पे। तो कई लोगों के ये सवाल थे कि अगर मुझे Keyword Rank कराना है तो कुछ ऐसी बातें बता दीजिए जिससे कि मेरे को ज़्यादा टेंशन भी ना हो और मुझे मालूम रहे कि आखिर Rank कैसे कराया जाता है वेबसाइट को गूगल पे, गूगल पे या सर्च इंजन पे। ठीक है, तो कुछ मोटी मोटी बातें आपको बताता हूँ जिस जो कि अगर आप इन सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो जो आपका वेबसाइट है वो Rank ज़रूर करेगा। जो फर्स्ट जो एंड the most important चीज़ है कि अगर आपको किसी कीवर्ड को Rank कराना है तो वो कीवर्ड आपकी वेबसाइट पर होना बहुत ज़रूरी है। समझ लीजिए कोई एक होटल वेबसाइट है और होटल वेबसाइट में Rank कराना है चीपेस्ट होटल इन शिमला। अब ये कीवर्ड जो है शिमला जब पूरे आ, समझ लीजिए कि पूरे वेबसाइट के ऊपर वर्ड ये कहीं है ही नहीं, तो गूगल को कैसे मालूम चलेगा कि आप शिमला में चीपेस्ट होटल प्रोवाइड करते हैं। तो आपके ये चीज़ें ज़रूरी है कि आपका जो कीवर्ड है वो वेबसाइट पर कहीं ना कहीं हो। और अगर जल्दी चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि जो या होटल इन शिमला ये जो वर्ड है इससे मेरा कीवर्ड जल्दी से Rank कर जाए, तो आप इसका एक डेडिकेटेड पेज बना के, एक इंडिविजुअल पेज बना के आप वेबसाइट पर कहीं डाल सकते हैं, जिससे कि आपको फ़ायदा हो और आपका जो कीवर्ड है वो जल्दी से जल्दी Rank करे। तो first and most important thing कि आपके वेबसाइट पर वो वर्ड होना चाहिए जो कि आपका कीवर्ड है, जो जिसे आपको Rank कराना है सर्च इंजन में। दूसरी और बहुत जो इंपॉर्टेंट बात है, जब आप कंटेंट राइटर से कंटेंट लिखवा रहे होते हैं तो कोशिश कीजिए कि उसको बोलिए कि जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसमें दो बार वो कीवर्ड्स रिपीट हो जाए लिखते समय, ठीक है। और फिर सब हेडिंग्स आते हैं तो सब हेडिंग्स में भी आप वो कीवर्ड्स को यूज़ कर सकते हैं, सिनोनिम्स यूज़ कर लिए या फिर और किसी फॉर्मेट में आप मतलब कि एक ही वर्ड को कई बार रिपीट नहीं कर सकते हैं गूगल गाइडलाइंस के हिसाब से। तो कोशिश कीजिए कि चार से पाँच बार पूरे 500 अगर वर्ड के आपने की आप पूरा कंटेंट लिखवाया है तो चार से पाँच बार अगर यूज़ कर लिया तो कोई दिक्कत नहीं है, उससे आपके वेबसाइट Rank कर जाएगी। एक तो ये हो गया। थर्ड थिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कोशिश कीजिए जो कंटेंट का जो टाइटल है वो भी आपका समझ लीजिए चीपेस्ट होटल इन शिमला, तो वो भी आपका वो मिल जाए वहाँ पे। दूसरा, ये दो चीज़ें हो गई, कंटेंट हो गया आपका, थर्ड हो गया आपका टाइटल भी आ गया। और जो fourth and the most important है, अगर आपका यूआरएल जो बन रहा है, समझ लीजिए लिखा हुआ है आ, कोई भी आपका होटल, होटल का नाम है एक्स वाई जेड या फिर कोई ट्रैवल एजेंट का नाम है, वो लिखा हुआ है। स्लैश करके जो आपका कीवर्ड है चीपेस्ट होटल इन शिमला, वो आपका उसके बाद आ जाए। तो इससे क्या होगा, गूगल गूगल को ये मालूम चल जाएगा कि ये जो पर्टिकुलर वेबसाइट है वो ट्रैवल रिलेटेड है और चीपेस्ट होटल इन शिमला में ये डील करते हैं। तो समझ लीजिए ये मोटा मोटा चीज़ हो गया। कुछ और चीज़ चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि जो कीवर्ड्स होंगे उनको उनकी इंटरलिंकिंग कर सकते हैं, आउटबाउंड लिंक्स भी उसमें लगा सकते हैं। तो ये तीन चार चीज़ें आप कर लीजिए और मेटा टैग में यूज़ कर लीजिए ये वर्ड्स। मेटा टैग के फर्स्ट टाइटल में ही उसे वो वर्ड यूज़ होना चाहिए। डिस्क्रिप्शन जो उसका लिखा जाएगा, डिस्क्रिप्शन का भी जो स्टार्टिंग होगा, स्टार्टिंग में जितना ज़्यादा आगे लिख सकते हैं कोशिश कीजिए कि वो वर्ड को उतना ज़्यादा आगे पुश कीजिए। बाकी कीवर्ड्स में आप उसे डाल सकते हैं। तो तीन चीज़ें हो गई, बस ये मोटा मोटा चीज़ आप कर दीजिए, आपकी जो वेबसाइट है वो Rank करने लगेगी। और एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, जो कंटेंट आपके पास आता है तो उसे भी एक बार जरूर चेक जरूर कर लीजिएगा। मालूम चला कहीं से कॉपी पेस्ट करके आपको चिपका दिया आपके कंटेंट राइटर ने और आपने उठा के वेबसाइट पर डाल दिया। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आपकी वेबसाइट Rank नहीं करेगी। तो आपको कंटेंट भी चेक करना है। आप कंटेंट चेक करने के लिए सिंपल तरीका है, दो दो तीन तीन लाइन उठा लो कहीं बीच बीच से, आप गूगल में ले जाके पेस्ट मार के देख लो। अगर उसने कहीं से उठाया होगा तो वो तुरंत दिख जाएगा कि हाँ यहाँ इस पर्टिकुलर चीज़ जगह से उठाया है। तो आप उसे फिर चेंज करवा लीजिए कि नहीं ये कॉपीड है, इससे मुझे मेरे वेबसाइट को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, आप इसे चेंज करके आप नेक्स्ट कुछ और कंटेंट आप लिख के दीजिए। ठीक है, तो ये चीज़ें भी आपको डिजिटल मार्केटिंग में अगर आप बंदे हैं तो आपको ये चीज़ें मालूम होनी चाहिए। ठीक है, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और जो मेरा ट्रैवल रिलेटेड वेबसाइट है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे आप जाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। थोड़ा सपोर्ट की ज़रूरत है वहाँ सपोर्ट करिए, और कुछ मेरे वीडियोज़ हैं वहाँ पर ट्रैवल रिलेटेड, तो उसे वो भी देखने के का थोड़ा कष्ट कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।